नमस्कार मित्रों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। UP aided शिक्षक भर्ती पूरी करो। आप लोग की जानकारी लिए बता दें, कल या परसों, संभवतः कल या परसों यहाँ पर प्रदर्शन हुआ था, लखनऊ में जाकर प्रदर्शन हुआ था कि जूनियर शिक्षक भर्ती पूरी करो, आचार संहिता से पहले नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करो। इस तरह से पोस्टर और बैनर लेकर लोग पहुँचे थे UP aided शिक्षक भर्ती पूरी करने के लिए, पूरी करवाने के लिए जो छात्र इकट्ठा हुए थे, संगठित हुए थे, अभ्यर्थी संगठित हुए थे लखनऊ में, लखनऊ की लखनऊ राजधानी में। तो यहाँ पर आप लोगों को जानकारी बता दें कि इसे बहुत ज़्यादा डिले किया जा रहा है जूनियर शिक्षक भर्ती को, और सत्रह अक्टूबर को परीक्षा हुई थी और उसके बाद बहुत दिन बाद इसका परिणाम घोषित किया गया और यह कहा गया कि बहुत जल्द इसका विज्ञापन निकलेगा, लेकिन अभी इसका विज्ञापन नहीं निकला है। कुल मिलाकर विज्ञापन वह जैसे कि जो क्या बोलते हैं, फिर से आवेदन करना होता है और फिर आवेदन करने के बाद जितने कैंडिडेट बन बचते हैं उसके बाद उसकी मेरिट सूची जारी होती है। तो अभी यह जारी नहीं हुई है, लेकिन यहाँ पर लोग मांग किए हुए हैं, क्या बोलते हैं, कल कल राजधानी लखनऊ में यह मांग हुआ है। तो उसके बाद इनको वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा यह आश्वासन मिला है कि दो दिन के भीतर, दो से तीन दिन के भीतर यह आश्वासन पूरी तरह से मिला है, पुख्ता सबूत है ये, दो से तीन दिन के भीतर इसका विज्ञापन रिलीज होने वाला है। मतलब फिर से पोर्टल खोल दिए जाएंगे ताकि बाकी लोग अपने एकेडमिक को फिल कर सकें और बाकी जानकारी फिर से दे सकें, और फिर उसके बाद जैसे जानकारी हो जाती है उसके बाद फिर एक मेरिट सूची जारी हो, होगी। जिस तरह से उनहत्तर हज़ार में हुआ था, उनहत्तर हज़ार में आपको पता है एक लाख छियालीस हज़ार करीब लोग पास हुए थे। फिर उसके बाद पोर्टल खोला गया, लोगों ने अपने अपने डाटा एंटर किए हुए थे, तो कुल मिलाकर एक लाख सैंतीस हज़ार के करीब लोगों ने फिर से आवेदन किया हुआ था। वैसे ही ये जूनियर शिक्षक भर्ती परीक्षा जो भी लोग पास किए हुए हैं नब्बे संतानवे पर, फिर एक बार पोर्टल खोला जाएगा और फिर पैंतालीस छियालीस हज़ार करीब लोग पास किए हुए हैं, तो फिर वह फिर से अपने डाटा को एंटर करेंगे और उसके बाद फिर से देखा जाएगा कि कितने लोग फिर, फिर से आवेदन करते हैं। तो हो सकता है कि अगर पैंतालीस हज़ार छियालीस हज़ार लोग पास किए हुए हैं तो अगर फिर से, फिर से अगर आवेदन लिए जाएंगे तो हो सकता है कि चालीस हज़ार के करीब लोग फिर से आवेदन कर सकते हैं। और अभी यह समझिए पुख्ता सबूत है, दो दिन के भीतर आप लोग को देखने को मिलेगा, दो दिन के भीतर फिर से पोर्टल खोले जाएंगे, विज्ञापन रिलीज होगा और लोग अपने अपने डाटा को इंटर करेंगे। ठीक है मित्रों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। दो दिन का इंतजार और करिए, इस विज्ञापन रिलीज हो जाएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। एक बात और बताना चाहूँगा सभी लोगों से, कुछ लोग कह रहे हैं क्या इसमें क्या बोलते हैं, क्या इसमें पदों की संख्या भी बढ़ेगी जूनियर शिक्षक भर्ती में? जैसा कि आप जानते हैं कि पैंतालीस सौ पद थे, अब उसे घटाकर पंद्रह सौ पद कर दिया गया है। तो देखिए दोस्तों, अब इस सरकार से शायद उम्मीद इतनी इतनी तो नहीं की जा सकती है कि यह पद की संख्या बढ़ाई जाए, बढ़ाएगी। पद की संख्या घटा सकती है, घट सकती है सरकार में, लेकिन बढ़ने का तो शायद ही हो सकता है कि अगर सद्बुद्धि आए सरकार को और सरकार पदों की संख्या जो है ऊँट के मुँह में जीरा है, इसकी संख्या थोड़ा बढ़ाना चाहिए, कम से कम पैंतालीस सौ तो कर देना चाहिए। पैंतालीस सौ से घटा घटा कर इसे पंद्रह सौ किया गया तो पंद्रह जो पूर्वतः जो पैंतालीस सौ था, वहाँ पर आनी चाहिए। जबकि यहाँ पर से जो अभ्यर्थी हैं मांग कर रहे हैं कि एडेड की सभी लगभग छः हज़ार रिक्त पदों पर भर्ती पूरी करे सरकार, तो छः हज़ार नहीं तो कम से कम पैंतालीस सौ तो करना चाहिए। जो जो सरकार अब पहले ही पैंतालीस सौ पर रिलीज़ करने वाली थी, लेकिन उसे घटाकर पंद्रह सौ कर दी। तो देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। लेकिन सब लोग यहाँ पर पूरी तरह से सक्रिय हुए थे कल कल राजधानी लखनऊ में, और फिर उन्हें वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा आश्वासन भी मिला था कि दो दिन के भीतर फिर से पोर्टल खोल दिए जाएंगे और फिर से आवेदन लिए जाएंगे। और आवेदन का मतलब आप जानते ही हैं कि फिर से फिर से अपने डा, अपने डाटा को फिर से आपको फिट करना होगा और फिर से देखा जाएगा कितने लोग आवेदन करते हैं। तो जितने भी लोग आवेदन करेंगे उसके बाद फिर मेरिट सूची जारी हो, हो जाएगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद आप लोग को। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।